Mari saiyar ne sangath ની સાથ ટેટુડો લેવો છે. હેચની તાલે તાળી પડે.
पहले स्टेप में हम लोग लेग्स को ऐसे क्रॉस करेंगे और राइट लेग से शुरू करेंगे। राइट, फिर लेफ्ट, फिर राइट को पोजीशन पर और लेफ्ट को पोजीशन पर रखेंगे और एक थोड़ा सा जंप ऐड करेंगे। उसके बाद हैंड्स मूवमेंट में तीन बार ये क्लैप करेंगे। तीन क्लैप्स कंप्लीट करने के बाद चौथी क्लैप हम लोग नीचे लेंगे और हमारे राइट लेग को पीछे क्रॉस करेंगे, फिर क्लैप करेंगे और लेफ्ट लेग को क्रॉस करेंगे पीछे की तरफ, फिर से क्लैप, राइट लेग को क्रॉस किया और फिर से क्लैप करके लेफ्ट लेग को क्रॉस किया। ये स्टेप हम टोटल चार बार करेंगे। यहाँ से तुरंत ही क्लैप लेंगे और ये हिंच वाला स्टेप है वो करेंगे। दोनों हाथों को ऐसे ऊपर करेंगे। शुरू से करते हैं। अब चार बार ये कंप्लीट करने के बाद पांचवी बार क्लैप करेंगे और राइट लेग को पीछे की तरफ क्रॉस करेंगे। ये लास्ट हमने कंप्लीट किया और फिर राइट लेग को पीछे की तरफ ले जाएंगे, फिर लेफ्ट लेग को ले जाएंगे, फिर से राइट लेग को ले जाएंगे और फिर राइट लेग को एक बार आगे, एक बार पीछे और फिर एक बार आगे लाएंगे और उसी के साथ एक क्लैप करेंगे और बॉडी को टर्न कर देंगे। अब यहाँ से लेफ़्ट लेग को पीछे ले जाएंगे, फिर राइट लेग को ले जाएंगे और लेफ़्ट को पीछे, आगे और पीछे और फिर एक बार आगे लाएंगे और उसी के साथ क्लैप करेंगे। फिर से करते हैं। यहाँ पे हमने कंप्लीट किया। अब यहाँ से एक बार लेफ़्ट साइड ऐसे मूव करेंगे, क्लैप और फिर राइट साइड एंड क्लैप। अब हम हैंड्स मूवमेंट को देखते हैं। यहाँ पे जब हम कंप्लीट करते हैं और लेफ़्ट साइड और राइट साइड शिफ्ट होते हैं तब सबसे पहले राइट हैंड ऐसे ऊपर और लेफ्ट हैंड नीचे, फिर दोनों हैंड्स को बारी बारी से ऐसे according to our legs switch करते रहेंगे।
अब यहाँ पे ये स्टेप कंप्लीट होता है, तब हम राइट लेग से शुरू करेंगे। एक आगे जाएंगे, फिर लेफ्ट से आगे जाएंगे और एक सर्कल करेंगे। ये वाला स्टेप फिर से करते हैं। इसमें हैंड्स मूवमेंट, हम हैंड्स को ऐसे अप डाउन करेंगे और कोई भी फ्री स्टाइल हैंड्स मूवमेंट भी हम रख सकते हैं। इसके बाद तीन स्टेप हम फिर से लेफ्ट साइड मूव करेंगे। ये पूरा स्टेप हम लोग सर्कल में करेंगे। ये तीन बार जंप करके आगे गए, फिर से करते हैं वन टू एंड थ्री, और फिर बॉडी को पीछे से टर्न करेंगे और रिवर्स डायरेक्शन में जाएंगे one two and three. Hands movement में हम लोग क्लैप्स भी ऐड कर सकते हैं और विदाउट क्लैप्स भी कर सकते हैं। One two three, reverse, one two and three. Okay, यहाँ से शुरू करते हैं। वन टू सर्कल, फिर आगे की तरफ one two three and reverse, one two and three. अब शुरू से सभी स्टेप्स को एक साथ करते हैं।